Golden forest India limited एक ऐसी कंपनी जो कि लोगों से सन उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे के बीच ये कहकर पैसा जमा करवाती थी कि अगर आप golden forest company में पैसा जमा करेंगे, आप पाँच सौ रुपये जमा करेंगे आपको एक हज़ार मिलेगा, आप पाँच हज़ार जमा करेंगे आपको दस हज़ार मिलेगा, आप पचास हज़ार जमा करेंगे आपको एक लाख मिलेगा और आप एक लाख रुपए जमा करेंगे तो आपको दो लाख रुपए मिलेगा। यानी कि जितना भी आप पैसा जमा करेंगे उस पैसे पर आपको डबल यानी कि डबल रिटर्न मिलेगा, उतना ही रिटर्न मिलेगा। और इस पैसे को जमा करने के पाँच साल के बाद ये जो पैसा है वो डबल हो जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों भारत के अंदर इस कंपनी ने बहुत बड़ा नेटवर्क इकट्ठा कर लिया और इसके साथ साथ बहुत सारे लोगों से पैसा इकट्ठा करके कंपनी के नाम पर ज़मीन खरीद ली। और उसके बाद दोस्तों जिन निवेशकों ने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया था, पैसा जमा किया था, उनका पैसा आज तक भी वापस नहीं मिला है। उसी से संबंधित दोस्तों golden forest india limited की जो संपत्ति है उस संपत्ति को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ी जानकारी दी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर डेट देख रहे हैं दोस्तों, आज तारीख है बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस यहाँ पर देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों ये जो है जानकारी दी है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दैनिक जागरण। तो दोस्तों दैनिक जागरण न्यूज़पेपर में ये खबर छपी है कि जिन लोगों की, जिन लोगों का इन्वेस्टमेंट golden forest नाम की कंपनी में था, उन सभी लोगों का जो पैसा है अब वापस किया जाएगा इस संपत्ति को नीलाम करके। और ये जो संपत्ति होने वाली है एक हज़ार चार सौ चौरासी करोड़ रुपए की होने वाली है। अब दोस्तों ये जानने से पहले कि लोगों को जो पैसा मिलेगा वो कैसे मिलेगा, इस आर्टिकल में और क्या खबर है, उससे पहले आपको ये भी पता होना चाहिए कि golden forest नाम की जो कंपनी थी और इस कंपनी में जिन लोगों ने निवेश किया था उन निवेशकों के पैसे से भारत के अंदर बहुत सारी संपत्ति खरीदी गई। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उत्तराखंड के अंदर ही अब से पहली सरकारों ने भी और अब की मौजूदा सरकार ने भी इस कंपनी की संपत्ति पर जो है अधिग्रहण किया और उस पर जो संपत्ति है उस प्रॉपर्टी को जो है उस प्रॉपर्टी पर कुछ सरकारी इमारतें भी खड़ी की। ऐसे ही आप देखेंगे दोस्तों, अगर हम बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना की, जो कि मोदी सरकार की एक बहुत चर्चित योजना है, इस योजना के तहत इस कंपनी के कुछ प्रॉपर्टी के हिस्से पर, ठीक है, कुछ कॉलोनियां बनाकर लोगों को बांट दी गई हैं। अब आपने दोस्तों कई बार ये सुना भी होगा कि कई बार ऐसा होता है कि पैसा तो हमारा होता है पर उसके मज़े कोई और ही लेता है। तो ऐसा भी लोगों के साथ देखने को मिला कि जिन लोगों का पैसा इस कंपनी में जमा था उनको तो पैसा वापस नहीं मिला, पर उसी ज़मीन पर किसी थर्ड पर्सन को दोस्तों घर बनाकर दे दिया जो कि बेघर था। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये भी एक अच्छी बात भी है उन लोगों के लिए जिनको घर मिला है और उन लोगों के लिए गलत बात है जिन लोगों का यहाँ पर पैसा लगा है। तो दोस्तों सबसे पहले आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत के माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यानी कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस कंपनी के बारे में क्या कहा गया और गोल्डन समिति इंडिया लिमिटेड, ठीक है, golden forest India limited company जो है इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसके इतिहास के बारे में हम कुछ जानेंगे और इतिहास के बारे में जानने के बाद हम जो है दोस्तों यहाँ पर इस आर्टिकल की चर्चा करेंगे जहाँ पर निवेशकों का जो पूरा पैसा है वो वापस मिलने वाला है। उससे पहले मैं आपको यही कहना चाहूँगा, अगर आपका पैसा भी golden forest india limited में है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अब दोस्तों सीधा मैं आपको लेकर चलता हूं सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर, जहां पर हम ये आर्टिकल पढ़ने वाले हैं और इस आर्टिकल के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, इस कंपनी की शुरुआत कैसे हुई और इसके साथ साथ इस कंपनी में जो निवेशक हैं उनका पैसा कैसे लगा और सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि भी लोगों को कितना पैसा मिलेगा, वो सब कुछ आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर देखें, आपको देखने को मिलेगा समिति golden forest india limited, Bharat के माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त। अब दोस्तों एक समिति है जो कि golden forest के लिए भारत के सुप्रीम कोर्ट ने गठित की है और उस समिति के अनुसार इस कंपनी का जो इतिहास है दोस्तों वो बताया गया है। सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, golden forest india limited तेईस दो उन्नीस सौ सतासी, तेईस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को शामिल हुई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर सत्तानवे के बीच इस कंपनी के जो प्रमोटर थे, ठीक है, जो मालिक लोग थे, उन्होंने इस कंपनी के बाद एक ग्रुप बनाया। अब दोस्तों जब ये ग्रुप बनाया गया तो इस ग्रुप के मालिकों ने 110 नई कंपनियां चलाई और इन कंपनी में golden tourist resorts and development limited था जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाई गई। उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे से आगे गोल्डन प्रोजेक्ट लिमिटेड, उसके साथ साथ गोल्डन लीज फाइनेंस लिमिटेड और उसके बाद हिमाचल कंट्री रिजॉर्ट्स लिमिटेड उन्नीस सौ तिरानवे में बनाई गई। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देखेंगे छः तीन उन्नीस सौ सतासी में इस कंपनी ने कारोबार शुरू किया। जीएफआईएल निवेशकों से धन जुटाने के लिए कई योजनाएं लेकर आया। ये वैसे ही योजना थी जैसे कि आपने pacl india limited में देखी है और सहारा इंडिया में देखी है। कंपनी ने उन्नीस सौ सतासी से लेकर लगभग 16 लाख रुपए जुटाए और 1990 तक इस कंपनी ने 3 करोड़ रुपए जुटाए। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे तक इस कंपनी ने लगभग 311 करोड़ रुपए जुटाए थे और इतने इसने लगभग 7,750 एकड़ भूमि खरीद भी ली थी। इकतीस बारह उन्नीस सौ सत्तानवे को कंपनी के पास 10 लाख रुपए के पूंजी के आधार पर एक हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए जुटाए थे। यानी कि इस कंपनी की जो पूंजी थी वो 10 लाख रुपए थी और लोगों से जो पैसा इकट्ठा कर लिया वो एक हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए कर लिया। तो आप समझ सकते हो दोस्तों कि इतने पैसे दिखाकर एक हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए इकट्ठा करना एक बहुत बड़ी बात है। Golden tourist resorts and development limited के नाम पर भूमि और संपत्ति के बड़े हिस्से को खरीदा गया। हिमाचल कंट्री रिजॉर्ट्स लिमिटेड और कुछ अन्य कंपनियों के नाम पर कुछ संपत्ति का भी अधिग्रहण किया गया, यानी कि संपत्ति खरीदी गई। नीचे देखेंगे golden forest india limited और इसकी सभी सहायक कंपनियां सहयोगी और सहयोगी कंपनियों को एक परिवार द्वारा चलाया गया, नियंत्रित किया गया। मतलब जितनी भी ये कंपनियां थी 110 और इसके साथ साथ दोस्तों golden forest india limited, इसको एक परिवार चला रहा था जिसमें A L Syal, R K Syal, Neena Syal, Pamela Syal, Vimla Syal और एच के सियाल और आर के सियाल जो कि इनके बहनोई थे शामिल थे।
एच के सियाल को छोड़कर सभी लोगों की मृत्यु हो चुकी है आज की तारीख में। उन्नीस सौ सत्तानवे में golden forest india limited के खिलाफ भारतीय प्रतिभूति यानी कि सेबी में इस कंपनी के खिलाफ जांच शुरू की। बहुत सारे लोगों ने शिकायत की कि भाई ये जो कंपनी है गलत तरीके से लोगों से पैसा इकट्ठा कर रही है और ऐसे में दोस्तों सेबी ने इसके बीच इसके खिलाफ जो है एक कमेटी बनाई और जांच की शुरुआत की। दिनांक नौ एक उन्नीस सौ अट्ठानवे को सेबी ने एक आदेश पारित किया जिसमें कंपनी को एक अपनी संपत्ति का हस्तांतरण करने से रोका गया, यानी कि इन कंपनी के नाम पर जो प्रॉपर्टी है आप उसको बेच नहीं सकते हैं, किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। कंपनी के कार्यों की जांच करने के लिए दो व्यक्तियों की एक समिति बनाई गई। उस समिति की रिपोर्ट इक्कीस चार उन्नीस सौ अट्ठानवे को प्रस्तुत की गई, जिसमें कंपनी द्वारा कई वित्तीय और अन्य अनियमितताओं का पता लगाया गया। कंपनी द्वारा की गई अनियमितताओं से संबंधित सभी मामलों को सेबी द्वारा बॉम्बे उच्च न्यायालय में ले जाया गया और उन्नीस सौ अट्ठानवे की रिट याचिका संख्या 344 जिसका शीर्ष जिसका शीर्षक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड बनाम स्वर्ण वन india limited है, अन्य सेबी द्वारा बॉम्बे उच्च न्यायालय में एक आदेश द्वारा जो है दायर किया गया, जिसमें दिनांक तेईस ग्यारह उन्नीस सौ अट्ठानवे को आदेश में पारित किया गया, जिसके द्वारा कंपनी और इसकी सहायक कंपनियों के साथ निवेशकों और निवेश निदेशक दिए गए थे। वे अगले आदेश तक प्रतिवादी कंपनी या इसकी सहायक कंपनी या इसके निदेशकों की किसी भी संपत्ति का निपटान न कर सकें। नेशनल इन्वेस्टर फोरम बनाम golden forest india limited नामक 2000 की कंपनी याचिका संख्या 60 2001 में चंडीगढ़ में माननीय पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में दायर की गई। याचिकाकर्ताओं ने golden forest india limited को बंद करने की प्रार्थना की। मान्य कंपनी न्यायाधीश ने दिनांक अठारह छह दो हज़ार तीन के आदेश के तहत निर्देश दिया कि कंपनी की सभी संपत्ति का प्रबंधन, नियंत्रण, विनिमय, अनियमितताएं परिसमापन परिसमापन द्वारा किया जाएगा, जिसके पास चल और अचल संपत्ति को बेचने की शक्ति होगी। इसके अतिरिक्त दिनांक बीस छह दो हज़ार तीन के आदेश के तहत न्यायमूर्ति आर एन अग्रवाल दिल्ली उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश को अंतिम परिसमापक नियुक्त किया गया। उसके बाद इस कंपनी की देखरेख के लिए एक कमेटी बनाई गई और बाद में समिति के दो सदस्यों ने अधिक आयु अथवा कार्य पूरा करने में असमर्थता के कारण त्याग पत्र दे दिया। बाद में अध्यक्ष न्यायमूर्ति आर एन अग्रवाल ने भी समिति के काम को जारी रखने में असमर्थता व्यक्त की, क्योंकि वो भी 90 साल की आयु पार कर चुके थे। माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष एक आवेदन प्रस्तुत किया गया, जिसमें न्यायमूर्ति अग्रवाल को उनके उत्तरदायित्व से मुक्त करने का अनुरोध किया गया। माननीय उच्च उच्चतम न्यायालय ने दिनांक छब्बीस नौ दो हज़ार सोलह के आदेश के तहत माननीय दिल्ली उच्च न्यायालय से इस संबंध में आदेश देने को कहा। माननीय दिल्ली उच्च न्यायालय ने पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के माननीय मुख्य न्यायाधीश से सिफारिश के आधार पर बीस बारह दो हज़ार सोलह के आदेश द्वारा समिति के अध्यक्ष और सदस्य के रूप में कार्य करने के लिए निम्नलिखित को नामित किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे पी एल आहूजा सदस्य पूर्व जिला एवं सत्र न्यायाधीश हरियाणा, बी एल बेदी सदस्य पूर्व जिला एवं सत्र न्यायाधीश हरियाणा।
वर्तमान अध्यक्ष और वर्तमान सदस्य सोलह तीन दो हज़ार सत्रह को कार्यभार ग्रहण किया। तो अभी दोस्तों ये जो दो नाम है इनकी देख रेख में दोस्तों इसका जो है पूरा काम किया गया। और इसके साथ साथ आप नीचे आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि तीस सात दो हज़ार अट्ठारह को माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने निर्देश दिया कि कंपनी की जो भी संपत्ति है, अधीन स्वर्ण वन समूह की कंपनियों की जो संपत्ति है, ठीक है, उस संपत्ति को बेचकर जो भी पैसा मिलेगा उसका 70 परसेंट जो है धन प्रत्येक निवेशक को दिया जाएगा, जिसके नाम पर समिति के द्वारा प्राप्त सत्यापित किए गए डॉक्यूमेंट्स हैं। तो अब दोस्तों ये खबर निकल कर आती है, यहाँ तक आपको पता चला कि जो ये कंपनी है, इस कंपनी की जो प्रॉपर्टी है, ठीक है, उस प्रॉपर्टी पर मतलब जो भी ज़मीन वगैरह है, वन वगैरह है, कहीं पर कोई भी चीज़ है, तो उस टोटल संपत्ति की जो भी वैल्यू होगी, उस टोटल संपत्ति की वैल्यू का 70 परसेंट जो पैसा है वो तो मिलेगा निवेशकों को, ठीक है। अब बाकी 30 परसेंट क्या मिले, कब मिलेगा वो हम बाद में देखने देखेंगे। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखें इस खबर में क्या बताया गया है, जो मैंने आपको खबर बताई इसमें क्या बताया गया है दोस्तों, इसमें ना इस खबर में पूरी डिटेल दी गई है। यहाँ पर आप देखेंगे दैनिक जागरण अगर आपके पास न्यूज़पेपर है तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी डिटेल बताई गई है कि भाई यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है कि उत्तराखंड के अंदर जो ये संपत्ति है, ठीक है, अब इस संपत्ति को बेचकर जो है वो निवेशकों का पैसा दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसके लिए आप दोस्तों इसे पढ़ लेंगे, सब कुछ डिटेल है। और इसमें वही बताया गया है कि भाई अगर इस संपत्ति को जल्दी से जल्दी नहीं बेचा गया और इसको ऐसे ही छोड़ दिया गया तो ये जो संपत्ति है इधर उधर हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि दोस्तों सरकारें जो हैं अपने किसी काम के लिए, अपने प्रोजेक्ट के लिए ऐसी संपत्ति पर कुछ ना कुछ बना देती हैं, ठीक है, जो कि विवादित होती है या जो कि ऐसी संपत्ति है जि, जिसका कुछ काम नहीं किया जा रहा। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्णय लिया है कि भाई ये जो संपत्ति है, क्योंकि लोगों का यहाँ पर पैसा जमा है, लोगों ने बहुत सारा धन इकट्ठा कर रखा है, बहुत सारा पैसा इस कंपनी में लगा रखा है, तो ऐसे में इस कंपनी को की जो संपत्ति है उसको सेल करके बेचकर जो भी धन मिलेगा वो उन लोगों को वापस किया जाए जिन लोगों ने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया है। तो दोस्तों ये एक अच्छी पहल है। और यहाँ पर जो है ये कहा गया है कि golden forest की संपत्ति नीलाम करने की तैयारी जल्द से जल्द एक कदम और आगे बढ़ाया गया है। सामने दोस्तों ये भी बताया गया है कि भाई भूमाफियाओं में खलबली भी है। अब भूमाफियाओं में क्यों, देखियो इस कंपनी की जो संपत्ति है ना दोस्तों, वो प्रॉपर्टी ऐसी पड़ी थी, तो बहुत से जो दबंग लोग हैं, जो भूमाफिया थे, उन्होंने इस कम, इस कंपनी की जो प्रॉपर्टी है उस पर कब्जा कर लिया। तो ऐसे में भाई सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी व्यक्ति के पास, किसी भी कंपनी के पास अगर इसकी संपत्ति है तो उससे लेने का जो अधिकार है, ठीक है, वो प्रशासन का है, और ये जो कंपनी की संपत्ति है इस पर किसी थर्ड व्यक्ति का कोई भी अधिकार नहीं होना चाहिए। तो ये कंपनी जिस प्रॉपर्टी है जिस किसी के पास है, अगर मान लो किसी ने कब्जा कर रखा है तो उससे लेकर, ठीक है, इस कंप-, इस संपत्ति को बेचकर जो है वापस किया जाएगा पैसा। और कैसे किया जाएगा तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, बताया गया है कि भाई इसमें यह भी बताया गया है कि देहरादून golden forest की एक चौरासी करोड़ रुपए की जो हजारों बीघा भूमि है उसको नीलाम करके दोस्तों निवेशकों का पैसा वापस किया जाएगा। और golden forest की संपत्ति को खरीदने के लिए तीन पार्टियां सामने आई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो तीन कंपनियां सामने आई हैं और ये जो तीन कंपनी है इस कंपनी की जो पूरी प्रॉपर्टी है उसको खरीदेंगी। तो ऐसे में जब तो जब ये नीलामी हो जाएगी, नीलाम करके पैसा मिलेगा, लोगों को वापस किया जाएगा, तो ये भी एक अच्छी पहल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है निवेशकों को कहीं ना कहीं राहत हो सकती है। और ऐसी खबर दोस्तों आपको पता है कि पहले भी मैं आपको बहुत दिया करता था, जैसे कि pacl india limited और सहारा इंडिया, तो ऐसी ये कंपनी है जिसके बारे में लोग जान नहीं रहे थे। तो भाई अगर आपका पैसा भी golden forest company में है तो ये आप लोगों के लिए अच्छी खबर हो सकती है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।